सो हेलो एवरीवन, ये MSP knowledge official YouTube channel है और आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Sectors of Indian Economy का एपिसोड नंबर थ्री। तो बस चाय पानी और दो मिनट की मैगी बनाकर बैठ जाओ और इस वीडियो को देखते रहो। सो, देखो, पिछले वीडियो में हम लोगों ने बहुत पढ़ा था public, private, disguise employment, unemployment, ये सारी चीजें हम लोगों ने देखी थी। अब हम लोग उसके बाद की कहानी शुरू करेंगे। सो, इस वीडियो में हम लोग उससे आगे की कहानी शुरू करेंगे। तो देखो, अगर कोई एम्प्लॉयमेंट हो रही है तो उसको सेक्टर्स में हम लोग डिवाइड कर देते हैं, मेनली दो सेक्टर में, organise sector and unorganised sector. Organised sector वो होते हैं जो कि गवर्नमेंट के साथ रजिस्टर्ड रहते हैं और जो गवर्नमेंट के दिए गए रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो करते हैं। जैसे कि मान लो अगर तुम लोग किसी स्कूल में पढ़ाने जाओगे तो तुम्हें प्रॉपर बता दिया जाएगा कि तुमको कितनी सैलरी मिलेगी, कितना घंटा तुमको पढ़ाना पड़ेगा, कितना काम करना पड़ेगा, तुम्हें कितने दिन की छुट्टी मिलेगी, ये सारी चीजें तुम्हें बता दी जाएंगी। लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में बिजनेसेस रजिस्टर्ड नहीं होती है, मतलब गवर्नमेंट को नहीं पता रहता है एग्जैक्टली कि ये भी कोई बिजनेस चल रहा है। इसमें क्या होता है कि गवर्नमेंट का सुपरविजन नहीं रहता है और गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशंस इस पर नहीं चल पाते हैं। जैसे कि कहीं लोकल कंस्ट्रक्शन वंस्ट्रक्शन हो रहा है तो तुम्हें वहां पर काम करने का मौका मिल जाएगा, लेकिन तुम्हें प्रॉपर ये नौकरी टाइप नहीं बताया जाएगा कि तुमको कितने दिन छुट्टी मिलेगी, कितना तुमको काम करना पड़ेगा। तुमसे जी जान लगा के काम करवाया जाएगा और कम से कम पैसे दिए जाएंगे और गवर्नमेंट को ये पता भी नहीं चलेगा कि तुमने काम किया, तुम्हें कितना पैसा मिला। सो इसे हम लोग अनऑर्गेनाइज सेक्टर के काम कहते हैं, जिसमें लोग प्रॉपर बिजनेस रजिस्टर नहीं करवाते हैं, बल्कि जिन जिन बिजनेसेस में, जिन जिन कामों में गवर्नमेंट का सुपरविजन नहीं रहता है। ऑर्गेनाइज सेक्टर में दूसरी पॉइंट ये रहती है कि जॉब सिक्योरिटी रहती है, मतलब तुमको कल कोई अचानक से निकाल नहीं सकता है बिना वजह के, उसको एक प्रॉपर वजह चाहिए। वहीं अनऑर्गेनाइज सेक्टर में कोई सिक्योरिटी नहीं रहती है। इसके बाद थर्ड पॉइंट ये रहता है कि ऑर्गेनाइज सेक्टर में फिक्स्ड वर्किंग आवर्स रहते हैं और प्रॉपर वेज रहता है, मतलब कि तुम लोगों से मरमरा के काम नहीं करवाया जाएगा, एक प्रॉपर अमाउंट ऑफ वर्क लिया जाएगा जो कि गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो कर रहा होगा और इसके बाद तुम लोगों को प्रॉपर वेजेस दिए जाएंगे, प्रॉपर पैसा दिया जाएगा भैया, ऐसा फ्री में काम नहीं करवाया जाएगा। लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में क्या होता है कि ना कोई रूल होता है, ना कोई प्रॉपर वर्किंग आवर्स रहते हैं। इसके बाद ऑर्गेनाइज सेक्टर में क्या होता है कि गवर्नमेंट देख रही होती है, गवर्नमेंट के अंदर सारे काम हो रहे होते हैं, उनके सुपरविजन में सारे काम होते हैं, तो इसमें पेंशन फैसिलिटीज भी होती हैं, मतलब कि तुम्हारे बुढ़ापे में भी तुम्हें सहारा देने के लिए कुछ पैसा पेंशन के रूप में तुम्हें मिलता रहेगा। लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जब वर्क ही फिक्स नहीं है तो वहां पर पेंशन का तो सोच ही नहीं सकते हो तुम लोग। ऑर्गेनाइज सेक्टर के एग्जाम्पल हो जाएंगे गवर्नमेंट जॉब्स, बैंक्स, स्कूल, और वहीं अनऑर्गेनाइज सेक्टर में हो जाएगा ढाबा, मतलब ढाबे वाले छोटू को ये नहीं पता है कि कल उसको उसका मालिक तनख्वाह देगा कि नहीं। फार्मिंग भी अनऑर्गेनाइज सेक्टर का एक एग्जाम्पल है। अब देखो, क्योंकि अनऑर्गेनाइज सेक्टर कोई आतंक सी चीज मुझे लग रही है, तो इसके बारे में एनसीईआरटी ने भी हम लोगों को ज्यादा पढ़ने के लिए दिया है। इसमें अब हम लोग देखेंगे कि आखिर अनऑर्गेनाइज सेक्टर को हम लोग सुधार कैसे सकते हैं, कैसे हम वहां के लेबर्स को इंश्योरिटी दे सकते हैं कि तुम लोग सेफ जगह पर काम कर रहे हो। तो देखो, अनऑर्गेनाइज सेक्टर दो जगह पे होता है, रूरल एरिया में और अर्बन एरिया में। अब गवारो ये मत बोलना कि रूरल और अर्बन एरिया का मतलब नहीं पता। रूरल और अर्बन एरिया को पढ़ के तुम लोग कंफ्यूज आ गए कि कौन सा क्या था। मैंने तुम लोग को पहले भी एक ट्रिक बताया हुआ है, अर्बन को तुम लोग ऊबर से याद कर सकते हो। ऊबर चलती है सिटीज में, अर्बन मतलब होता है city. Uber urban, Uber urban, इसे एकदम याद कर लो, दिमाग में बैठा लो। अर्बन मतलब होगा सिटी, क्योंकि वहां पर ऊबर्स चलती हैं, गांव में ऊबर नहीं चलती, इसी वजह से उन्हें रूरल कहते हैं। सो, तुम लोग ऐसे ही चुटपुटिया दिमाग लगाकर किसी तरीके से अपने घुटने में सेट कर लो। और अब जो तुम लोगों को मैं पॉइंट बताने जा रहा हूं उसको अच्छे से अपने दिमाग में बैठा लेना कि गांव में ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर को सुधारने के लिए, उसे इंप्रूव करने के लिए गवर्नमेंट को प्रॉपर चीप लोन देने चाहिए। क्यों? वहां पर बिजनेस चला रहे लोगों को सिक्योरिटी मिलेगी। क्योंकि मान लो अगर फार्मिंग तुम लोग कर रहे हो और किसी साल बाढ़ आ गई, पूरा भस्म हो गया सारा चीज, तो तुम्हारा तो धंधा ठप हो गया। अब जितनी भी तुम लोगों ने इन्वेस्टमेंट की थी वो सारी बेकार हो गई। इसी वजह से गवर्नमेंट को चीप लोन प्रोवाइड करवाने चाहिए, जिससे कि कम से कम उन लोगों के पास एक सिक्योरिटी रहे कि अगर फसल तबाह भी हो गई तो हम लोग कर्जदारों का कर्जा ऑफिशियल लोन लेकर चुका सकते हैं। इसके बाद सेकंड पॉइंट ये होगा कि गवर्नमेंट को अच्छे अच्छे गुड वैरायटी के, गुड क्वालिटी के सीड्स सस्ते दामों में अवेलेबल करवाने चाहिए। क्योंकि देखो, अगर कोई फार्मर है तो उसको अच्छे अच्छे सीड्स गवर्नमेंट से ही लेने पड़ते हैं। क्योंकि देखो, अगर फार्मर्स को अच्छी सीड्स नहीं मिलेंगी तो उन लोग का बिजनेस कैसे चलेगा। अच्छी सीड्स नहीं रहेंगी तो अच्छी कमाई नहीं होगी, अच्छा प्रोडक्शन नहीं होगा, और at the end of the day unorganised sector की हालत बद से बदतर होती जाएगी। अब तीसरा पॉइंट ये है कि प्रॉपर इरिगेशन फैसिलिटीज अवेलेबल हो, जिससे कि उनका काम प्रॉपर और अच्छे वे में चलता रहे। इसके बाद फिफ्थ पॉइंट और कॉमन पॉइंट कि ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज अच्छी होनी चाहिए, जिससे कि कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम ना आए। अब हम लोग देखते हैं ऊबर वाले एरिया में, मतलब अर्बन एरिया, मतलब सिटी। सो देखो, अर्बन एरियाज में ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर की जो एम्प्लॉयमेंट होती है वो अलग तरीके की होती है। गांव में ये फार्मिंग से रिलेटेड सारा अनऑर्गेनाइज सेक्टर होता है और सिटीज में मजदूरी से रिलेटेड अनऑर्गेनाइज सेक्टर होता है। मतलब कि मजदूरों को, लेबर्स को सस्ते दामों में काम करवाया जाता है, उनसे बेतोड़ मेहनत करवाई जाती है और फिर भी उनके पास जॉब सिक्योरिटी सिक्योरिटी नहीं रहती। सो, इन सब चीजों को ठीक करने के लिए गवर्नमेंट को लेबर एक्सप्लॉयटेशन के खिलाफ स्ट्रिक्ट कानून बनाने चाहिए। सेकंड पॉइंट कि उन्हें मिनिमम वेजेस सेट करना चाहिए कि अगर कोनो लेबर इतना काम कर रहा है तो भैया उसको इतना पैसा कम से कम मिलना ही चाहिए। इसके बाद थर्ड पॉइंट ये होगा कि मैक्सिमम आवर्स की एक लिमिट होनी चाहिए, कि ये नहीं कि अगर फ्री का मजदूर मिल रहा है तो उससे अट्ठाईस अट्ठाईस घंटा दिन में काम करवाओ, उससे फिक्स्ड आवर्स से ज्यादा काम नहीं करवाना चाहिए, ऐसे रूल्स बनने चाहिए। इसके बाद फोर्थ पॉइंट ये होगा कि गरीब लोगों को शहर में सस्ते दामों में अनाज अवेलेबल करवाना चाहिए, क्योंकि वो लोग फार्मिंग तो कर नहीं सकते हैं शहर में, और जब उतनी अर्निंग भी नहीं हो रही है तो वो लोग खाने के लिए इतना पैसा नहीं खर्च कर पाएंगे। इसी वजह से सस्ते दामों में उन लोगों को खाने पीने का सामान अवेलेबल करवाना चाहिए। इसके बाद आखिरी पॉइंट कि गुड लिविंग कंडीशंस हो उनकी, मतलब ये नहीं हो कि शहर में वो लोग मोगली बन के कच्चा पहन के घूम रहे हैं, उनको रहने के लिए जगह नहीं मिल रही है, खाने पीने के लिए जगह नहीं मिल रही है, तो उन्हें एक सस्ते दामों में रैन बसेरा या फिर एक छोटी सी झुग्गी झोपड़ी प्रोवाइड करवानी चाहिए, जिससे कम से कम वो लोग अच्छी कंडीशन में रह पाए। सो अगर इतनी चीजों पे वर्क होता है तो ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर की जो दिक्कतें हैं वो सब कम होंगी और सारी चीजें एकदम प्रॉपर तरीके से चलती रहेंगी। सो इतनी चीजों को एकदम याद कर लो, एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आएगा इस चैप्टर से तुम लोग अच्छे से उसको कंप्लीट कर लोगे। तो देखो इस चैप्टर से बस एक छोटू सा टॉपिक बचा है कि वाटर और इलेक्ट्रिसिटी गवर्नमेंट प्राइवेट क्यों नहीं करती है। तो देखो इसका आंसर यही होगा कि प्राइवेट वाले लोगों का मेन एजेंडा होता है प्रॉफिट, और अगर वाटर और इलेक्ट्रिसिटी प्राइवेटाइज कर दी जाएगी तो लोग उसका प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ाकर बेचेंगे और गरीब लोग उसे अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। इसी वजह से वो अभी भी पब्लिक है, गवर्नमेंट उसे प्रोवाइड करवाती है, वो भी सस्ते दामों में। तो इसी के साथ तुम लोगों का ये पूरा चैप्टर कंप्लीट होता है। मोहल्ले में लड्डू बंटवा दो कि तुम लोगों का ये चैप्टर एकदम अच्छे से कंप्लीट हो चुका है। और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से कर दो, तुम लोग का ही फायदा होगा। कई सारे ऐसे एक्सप्लेनेशन वाले वीडियोस बन के रखे हुए हैं, जाओ उनको देखो, चुटपुटिया दोस्तों के साथ शेयर करो, इस वीडियो को लाइक करो, बस और क्या। और तुम्हारे बोर्ड्स के लिए जिसके पीछे पूरी कायनात पड़ी हुई है, बेस्ट ऑफ लक।